आ जाएगा। पिछली साल प्रॉफिट कितना हुआ? स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Commerce guruji पर। और class 12 का जो हम लोग cash flow statement चैप्टर कर रहे थे dk Goel solution, last video में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 47 तक करा दिया था और आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 48 से। क्वेश्चन नंबर 48 आपके सामने है और जैसा कि मैंने कहा है कि जब कभी भी आप cash flow statement बनाएं, सबसे पहले आपकी जो आंख है वो निगाह जानी चाहिए रिजर्व एंड सरप्लस पे। हम रिजर्व एंड सरप्लस पे जाते हैं और देखते हैं कि क्या नोट नंबर दे रखा है। अगर नोट नंबर नहीं दे रखा होता है तो हम इनका डिफरेंस ले लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में नोट नंबर दे रखा है 2, तो हम नोट नंबर 2 पर चलते हैं। हम गए यहाँ, यहाँ हमें दो चीज़ें दिख रही हैं। एक दिख रहा है जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व 45,000 से 1,15,000 हो गया, यानी कि कितना बढ़ गया सर? ये बढ़ गया, अ, 55,000 और 70,000 बढ़ गया हमारा general reserve. Okay, profit and loss 1,25,000 से 25,000 हो गया, यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस तो 1 लाख घट गया। ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, नेट प्रॉफिट निकाल रहे हैं हम। प्रॉफिट एंड लॉस तो घट गया, तो 1 लाख तो ये माइनस में है। ठीक, अब प्लस वाली चीजें देखो, जनरल रिजर्व 45,000 से 1,15,000 हो गया, यानी कितना बढ़ गया ये 55 और 15, यानी कि 70,000 बढ़ गया। तो ऐड में तो 70,000 ये है। उसके बाद क्वेश्चन में आपको एडजस्टमेंट में इंटरिम डिविडेंड दे रखा है twenty five, twenty four thousand, लेकिन ये इक्विटी शेयर पे दे रखा है और आपको दो शेयर दे रखे हैं प्रेफरेंस शेयर, तो प्रेफरेंस शेयर पे भी इंटरिम डिविडेंड निकालना पड़ेगा। 50,000 का 8% यानी कि 4,000, तो 24,000 इक्विटी शेयर पर इंटरिम डिविडेंड और 4,000 प्रेफरेंस शेयर पर इंटरिम डिविडेंड। अब इसको जोड़ देंगे तो ये सब जोड़ के आएगा 98,000। यहाँ माइनस के 1 लाख है, यहाँ 98,000 है। नेट प्रॉफिट हमारा, ये देखिए मैंने यहाँ शो भी करा है, नेट प्रॉफिट हमारा माइनस में आएगा 2,000। तो हम सबसे पहले फॉर्मेट बनाएंगे, cash flow from operating activities, net loss before taxation 2000 minus में। उसके बाद हम चलते हैं adjustment for non cash items. उसके लिए आपको क्वेश्चन में एक तो साफ साफ बोला है कि हमने मशीन को 70,000 जिसकी बुक वैल्यू थी 15,000 में बेच दिया, तो 70,000 में से 15,000 माइनस करोगे तो कितना आएगा, 55,000। 55,000 का लॉस हुआ, तो loss on sale of machine कहाँ जाता है, एडजस्टमेंट में ऐड होता है। और क्या दे रखा है सर, यहाँ 10% डिवेंचर्स है, एक लाख पर दस परसेंट निकालोगे तो दस हज़ार आएगा, तो इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स भी ऐड होता है। तो हम यहाँ यहाँ लिखा है loss on sale of machinery minus करके पचपन हज़ार और इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स एक लाख का दस परसेंट दस हज़ार, इन दोनों को जोड़ा सिक्सटी फाइव थाउजेंड, दो हज़ार माइनस का था तो ये आया sixty three thousand. Sixty three thousand ये अभी ये क्या आया हमारा operating profit before working capital changes. अब हम वर्किंग कैपिटल चेंजेस देखेंगे, करेंट एसेट्स और करेंट लायबिलिटी, क्योंकि क्वेश्चन में करेंट लायबिलिटी तो कुछ दिख नहीं रहा, करेंट एसेट्स ही दिख रहा है। तो यहाँ देखिए इन्वेंट्रीज जो हैं वो एक लाख से डेढ़ लाख का हो गया, यानी कि एसेट्स बढ़ गई। एसेट जब बढ़ती है तो वो लेस होता है, यानी कि पचास हज़ार रुपये माइनस में जाएंगे। ट्रेड रिसीवेबल सेवेंटी फाइव थाउजेंड से एक लाख पच्चीस हज़ार हो गया, ये भी बढ़ गया पचास हज़ार से, तो ये पचास पचास एक लाख माइनस के, तो मैंने दोनों यहाँ डाल दिए। ये एक लाख माइनस के, ये सिक्सटी थ्री थाउजेंड प्लस के, यानी कि माइनस का आएगा थर्टी सेवन थाउजेंड। और क्योंकि आंसर हमारा माइनस में आया है तो थर्टी सेवन थाउजेंड क्या है, net cash used in operating activity. अब हम देखते हैं नेक्स्ट एक्टिविटी जिसका नाम है cash flow from investing activity. Investing activities को देखने के लिए हम जाएंगे फिक्स एसेट्स पर, और क्योंकि क्वेश्चन में आपको दिया था कि मशीन को बेचा है तो हम फिक्स एसेट्स अकाउंट बनाएंगे। फिक्स एसेट्स अकाउंट बेटा कैसे बनता है, I hope आप तो शायद आपको बनाना आ गया होगा। जो प्रीवियस ईयर का बैलेंस है वो डेबिट साइड में, जो करेंट ईयर का बैलेंस है वो क्रेडिट साइड में। देन उसके बाद क्वेश्चन में आपने जो लॉस हुआ वो क्रेडिट साइड में, सेल की वो क्रेडिट साइड में, और उसके बाद बैलेंस। देखो इस तरीके से मैंने बनाया भी है। डेबिट साइड में प्रीवियस ईयर का बैलेंस और क्रेडिट साइड में करेंट ईयर का बैलेंस। जो सेल करी वो यहाँ क्रेडिट साइड में, लॉस हुआ वो यहाँ। अब इधर का टोटल करेंगे तो आएगा आपका पाँच लाख बीस हज़ार। पाँच लाख बीस हज़ार में से तीन लाख माइनस करेंगे तो ये दो लाख बीस हज़ार आएगा, जिसको हम टू बैंक परचेजिंग के हिसाब से डालेंगे। तो देखो इन्वेस्टिंग में सेल ऑफ फिक्स एसेट्स करा था पंद्रह हज़ार, तो वो तो प्लस होगा, लेकिन परचेज ऑफ फिक्स एसेट जो अभी अभी हमने निकाला है वो है दो लाख बीस हज़ार, परचेज माइनस होता है तो यहाँ भी माइनस की वैल्यू ज़्यादा है। दो लाख बीस हज़ार में से पंद्रह हज़ार जब माइनस करोगे तो आएगा दो लाख पाँच हज़ार, तो दो लाख पाँच हज़ार माइनस का है, तो ये भी हमारा net cash used in investing activities. अब बात आती है हमारी थर्ड एक्टिविटी की, और उसको समझने के लिए हम चलते हैं शेयर्स में। फाइनेंसिंग एक्टिविटी में शेयर में देखिए नोट नंबर वन दे रखा है, तो हम लोग नोट नंबर वन के पास चलते हैं। दो लाख से पाँच लाख शेयर्स कैपिटल हो गई इक्विटी की, तो तीन लाख तो हमने इक्विटी शेयर इशू करे हैं। प्रेफरेंस शेयर पचास हज़ार से पचहत्तर हज़ार हो गए, तो पच्चीस हज़ार के ये भी इशू करें, तो ये दोनों ऐड होंगे, तीन लाख के शेयर्स ये और पच्चीस हज़ार के ये।
देन हमने टेन परसेंट डिबेंचर पर इंटरेस्ट दी थी दस हज़ार, वो क्या होगा, माइनस होगा। उसके बाद लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स जो देखो थर्ड दे रखा है, एक लाख से पचहत्तर हज़ार डिबेंचर होगा, यानी पच्चीस हज़ार का पेमेंट कर दिया, वो भी माइनस होगा। और हमने क्वेश्चन की शुरुआत में इंटरिम डिविडेंड निकाला था चौबीस हज़ार इक्विटी शेयर्स पर और चार हज़ार प्रेफरेंस शेयर पर, टोटल अट्ठाईस हज़ार, वो भी माइनस होगा। तो ये देखिए मैंने आपको शो कर रहा हूँ, Issue of shares, equity share तीन लाख इशू करे हैं, प्रेफरेंस शेयर पच्चीस हज़ार इशू करे हैं, डिबेंचर्स का पेमेंट किया है पच्चीस हज़ार माइनस होगा, interest on debenture ten thousand minus होगा, डिविडेंड पेड इंटरिम डिविडेंड अट्ठाईस हज़ार माइनस होगा। ये करने के बाद इनका आंसर प्लस में आएगा टू लैख सिक्सटी टू थाउजेंड। तो उसके बाद आप करोगे A plus B plus C. तो पहले मैं आपको सबका आंसर दिखा दूं। देखो सबका यही आ रहा है, लॉस ये था, ऑपरेटिंग का ये था, इन्वेस्टिंग का ये था, फाइनेंसिंग का, ठीक है। अब A plus B plus C करोगे तो ए माइनस में बी भी माइनस में, इन दोनों को जोड़ोगे तो two lakh forty forty two thousand और ये है two lakh sixty two thousand, यानी कि प्लस के बीस हज़ार आएंगे। प्लस के बीस हज़ार अगर आप इसमें जोड़ोगे तो सिक्सटी फाइव आता है, तो आंसर ये भी सिक्सटी फाइव है, यानी कि जो आपका आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो ये तो हुआ हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट। अब जैसे ही आपने क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखा होगा, आपके दिमाग का दही हो गया होगा। आपने कहा होगा सर ये अजीब सा दिखने वाला जानवर क्या है, इसमें तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा, हम क्या करेंगे कैसे करेंगे। तो देखो बहुत ही प्यार से समझेंगे इस क्वेश्चन को, करना वैसे ही है, फॉर्मेट बनाएंगे, सबसे पहले निकालेंगे net profit. Sir net profit कहाँ से निकलेगा, आपको कहाँ दिख रहा है? देखो बेटा, ओपनिंग कैपिटल कितनी थी, दो लाख चालीस हजार थी, और क्लोजिंग कैपिटल कितनी हो गई, तीन लाख। <laughs> तो अब आपके चेहरे पर मुस्कान आई होगी कि सर नेट प्रॉफिट इसका मतलब कितना है, साठ हज़ार। तो हम लोग क्या करेंगे, नेट प्रॉफिट डाल देंगे साठ हज़ार, ठीक है। फिर चलते हैं एडजस्टमेंट पर। फिक्स एसेट देखो दो लाख से एक लाख साठ हज़ार हो गई, ये चालीस हज़ार रुपये घट गए। सर जरूरी है घटे हो, क्या पता सेल कर दी हो। क्वेश्चन में साफ साफ कह रहा है there was no purchase sale of fix asset, इसका मतलब उस पर डेप लगा है, यानी कि एडजस्टमेंट में फोर्टी थाउजेंड का डेप शो करेंगे। तो मैं आपको बताता हूं, यहाँ हमने नेट प्रॉफिट डाला साठ हज़ार, डेप्रीशिएशन चालीस हज़ार, दोनों को हमने जोड़ा, एक लाख रुपए आ गया operating profit before working capital changes. अब हमें फाइंड आउट करना है कि क्या क्या करंट एसेट्स करंट लायबिलिटी है और क्या बढ़ रहा है क्या घट रहा है। क्रेडिटर करंट लायबिलिटी है फोर्टी फोर थाउजेंड से फिफ्टी फाइव थाउजेंड हो गया, यानी ग्यारह हज़ार से बढ़ गया। जब भी करंट लायबिलिटी बढ़ता है तो उसे ऐड करते हैं। बिल्स पेबल सात हज़ार से दस हज़ार का हो गया, बढ़ गया, तीन हज़ार से ऐड कर देंगे। वेजेस ड्यू करंट लायबिलिटी है लेकिन बीस हज़ार से घट गई, यानी कि माइनस में जाएगी, ये लेस होगा। बैंक ओवरड्राफ्ट पाँच हज़ार से घट गई, बैंक ओवरड्राफ्ट को यहाँ ट्रीट नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो उसके बाद इन्वेंट्री सत्तर हज़ार से पचपन हज़ार, ये क्या हो गया, ये घट गया सर, एसेट घट गया, ऐड होगा। ट्रेड रिसीवेबल तीस हज़ार से एक लाख बीस हज़ार बढ़ गया, लेस होगा। प्रीपेड एक्सपेंसेस सोलह हज़ार से दस हज़ार घट गया, ये भी ये लेस होगा, सॉरी ऐड होगा। तो इतना करने के बाद ये हमने डाला हुआ है, तो आपका ये आ जाएगा पच्चीस हज़ार प्लस के आएंगे cash flow from operating activities, और आंसर देख सकते हैं पच्चीस हज़ार। इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ की कोई भी डिटेल नहीं है, ना ही कोई परचेज हुई है और ना ही कोई सेल्स हुई है, तो आपको क्वेश्चन में इन्वेस्टिंग एक्टिविटी तो नील डाल देंगे। और बात करी जाए फाइनेंसिंग एक्टिविटी की, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटी में सिर्फ एक चीज़ हुई है, बैंक ओवरड्राफ्ट का पेमेंट किया है, पाँच हज़ार था, अब कुछ नहीं, यानी रीपेमेंट ऑफ बैंक ओवरड्राफ्ट, तो ये आ जाएगा पाँच हज़ार। अब हम A plus B plus C करते हैं, तो ये पच्चीस हज़ार था और ये माइनस के पाँच हज़ार, तो दोनों को करेंगे A plus B plus C, तो बीस हज़ार आएगा। बीस हज़ार यानी कि बीस हज़ार और बीस हज़ार यानी कि आंसर बिल्कुल सही है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर आज की वीडियो में क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट हुआ, आज की वीडियो में क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन हुआ। अगली वीडियो में हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी से, और अभी तो खैर हैं आपके अच्छे खासे क्वेश्चंस हैं, चलिए फिफ्टी एट तक हैं, उसके बाद एडिशनल क्वेश्चंस हैं। चलिए, थैंक यू सो मच।